गुट मॉर्निंग फ्रेंग्स आइम रवीना शेखावत और वेलकम तू माई यूटूब चैनल स्पार्किंग फ्यूचर अस शेखावत प्रेंकर्स फ्रेंग्स एज ओल्वेज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक इंपोर्टेंट करेंट अफेर सेशन अगर आपको एक रेंट अफेर सेशन अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सुब्सक्राइब कीजिए चैनल को ग्रोथ दीजिए हमारा आज का पहला क्योश्चन हाल ही में नितिन गड़करी ने कहां भारत के पहले नीजी अल एंजी श्विधा शेंत्र का उदगाटन किया इसके अप्शन से नागपूर महाराष्टर कानपूर उत्रप्रदेश बोपाल मध्यप्रदेश गुडगाउं हरियाना इसका राइट आंसर है नागपूर महाराष्टर नितिन गड़करी ने नागपूर महाराष्टर में भारत के पहले नीजी अल एंजी श्विधा शेंत्र का उदगाटन किया यह सेंत्र बैदनाथ आयर्वेदिक शम्मू दवारा स्थापित किया गया उर्जा और विजली छेतर की और क्रिशी के विविधिकरण के लिए जैव इन्दन के महतों पर जोर देती विगड़करी ने खाकी बारत पैट्रोल, डीजल और पैट्रोलियम उत्पादपूँओं पर आयात आठ लाक क्रोड खर्च कर रहा है इसके अलाव सरकार ने एक नई नीची त्यार किये जो लागत प्रभावी प्रदूशन मुक्त और शोदेशी इथेनोल, जैव, सिन्जी, संपिडित प्राकरती गैस, अलन्जी और हैड्रोजन इंदन के विकास को प्रोचाइन करेगी उन्होंने का कि वेकल्पिक इंदन के उत्पादन के लिए चावल, मक्का और चिनी की अधीशेस मात्रा का उप्योग किया जाना चाहिए सड़क और प्रिवहन राज मार्ग मंत्री हैं, केंद्रिय मंत्री नीतिन जैराम गडगरी, नागपुर महराश्टर सिंग की कुएंसिट्वेंसी हैं, राज्य मंत्री हैं, जनरल विके सिंग, गाज्यवाद, उतरपरदेश से इसके अलावा, वाणी जय मंत्री प्यूस गोयल ने भारत इटली जे सी इसी के 21 सथर की सह देख्सता की, वाणी जय मंत्री प्यूस वेद प्रकास गोयल, राज्य मंत्री हैं, नूप्रिया पठेल और सौम प्रकास, हमारा आज का अगला क्योंच्चन हाल ही में, कौन दिल्ली विश्य विदाले के बंग बंदू, चेर्में स्थापित करेगा, इसके ओप्शन हैं, ICCR, ICCR, IBN, S.J.V.N.L., इसका राइट आंसर है, ICCR, ICCR दिल्ली विश्य विदाले में, बंग बंदू, चेर्में स्थापित करेगा, पहली बार, जो ICCR मतल यह बंग बंदू सेख मुझीबूर रह्मान को सम्मानित करने और बंगलादेश मुक्ति यूद और भारत की पचासवी वर्षगाठ मनाने के लिए दिल्लीवी शुदाले में बंग बंदू चेर की स्थापना करेगा और इस पर वही आदमी बठेगा जो मूल रूप से बंग ने नेपालने नेपालने 789 मेगावाट लोर अरू एलाक्ट्रोनिक एस्पी विख्षित करने के लिए भारत के आज जेवी एनल के साथ कितनी रासिका मोई साइन किया है इसके ओप्चन से चार बिलियन अमेरीकी डोलर डाइब मिलियन अमेरीकी डोलर एक बंद थीन बिलिय है इन्होंने 689 मेगावार्ट लोवर अरून इलक्ट्रोनिक एस पी विख्षित करने के लिए भारत के एस वी एस जे वी एनल मतलब सतलूद जल विदूद निगम लिम्टेड के साथ एक पॉइंट तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर का एमो यू साइन किया है लोवर अरून एस पी यह नेपाल के संखुवा सभा और बोजबूर जिलों में इस्तित है इसके अलावा यह है एस जे वी एनल को 25 वर्षों के लिए बी ओ ओ टी मतलब ब्लिट ओवन ओप्रेटर ट्रांसफर आधार प्रावंटित की गई है जो सतलूस जल विदूत निगल में उटेड वर्तवान में 2016.29 मेगावाट की स्थापित शमता है और 2013 तक 5000 मेगावाट की कंपनी बनाने का लक्षा है इसका हैड़कॉर्टर सिमला हिमाचल प्रदेश में हमारा आज का अगला क्योस्चन हाल ही में किस ने कोविड नाइंटीन के खिलाफ 650 बिलियन HDR को मंजूरी दी इसके ओप्सन से डबलु एचो यूएंडीपी डबलु टी ओ आइमफ इसका राइट आंसर है आई एमफ आई एमफ इंटरनेशनल मोनेटरी फंड ने कोविड नाइंटीन के खिलाफ 650 बिलियन HDR श्पेशल ड्रोइंग राइट्स को मंजूरी दी है आई एमफ के इतियास में सबसे बड़ा आउंटन है यह सभी आई एमफ सदस्य देशों की तरलता और बंडार को बढ़ावा देना और वेस्टिक अर्थ वेस्ता की लचिलापन और स्तिरता को बढ़ावा देना HDR आउंटन अगस 2020 के अंत तक पूरा हो जाएगा और विकासिल देशों को तुरुंत जायता में 200 बिलियन वेस्ट डॉलर के अधिक प्राप्त होने की अनुमती देगा आई एमफ HDR को अमीर देशों से ग्रीब और अधिक कमजोर सदस्य शेयर्स में उनकी कोविड-19 वसूली में मदद करने के लिए चैनल करेगा जो जो जोन्स ओप्सिन वी सुविदाले के रिकोर्ड के नुसार दुनिया बर में कोविड-19 के काण होने वाली मोते चार मीलियन तक पहुंच गई हैं जो देश आर्थिक रूप से कमजोर हैं या आई एमफ उनको स्पोर्ट करता हैं आई में अभीमरी अभी अभी अहमद कौन से देस के प्रदान मंत्री बने कोई नहीं इसका राइट एंसर है इतियोपिया अभी एहमद इथियोपिया के प्रदान मंत्री बने है इन्होंने में 437 संसद्य सीटहpower में चार्तेश Informed 670 जीत कर देश का संसिद्य चुनाव जीता है यह पहले से ही प्रदानमंतरी थे यह उनका दूसरा कारेकाल है यह वही अभी एहमद है जिन्होंने इथियोपिया और इडिटरिया के बिच 20 साल के यूद के बाद शेत्रिय अगतिरोद को स्माप्त करने के काम के लिए इनको 2019 में नोबेल सांति पुरुषकाल मिला था इथियोपिया की राजदानी अदिस अबावा जो राश्ट्र बती हो हैं सहले व्रक जेवडे मुद्रा इथियोपियाई बि घ्मरा आज का अगला question विबल्डन चेंपियंशिप मेंज 2021 किस में जीता है इसके options नोबाध जोकुईच मोट वेडेटीनी निकोलां मैक टिक और एलिस मर्टै एसका right आंसर है जोग नवाध जोकुईच नोबाध जोकुईच ने विबल्डन चेंपियNजफ 2021 मेंज जीता जुन को जित किया गया था इसमें जो पुरूश एकल में जो नुवाक जो कोविच जो कि मूलोब से सर्भी आके इन्होंने जीता है और इन्होंने माटेव वेरेटीनी जो कीडली से हैं इनको हराया इसमें इसके लावा जो मैला एकल में जो वीवल्डन चैंपियंसी वहां ए लिकोला मैक्टिक और मेट पाविक जो की क्रोश याई जोड़ी है इन्होंने मार्शेल ग्रेनोलर्ष जो की स्पेंसे हैं और होरासियो जेवेलोस जो की अरजेंटिना से हैं इनको हराया है मैला डवल्स में एलिस मर्टेस जो की बेल्जियम से हैं और हसी सूवेई जो की च इटली इसके अलावा इटली ने यूई एफ ए यूरो दो हजार भी जीता है अमारा आज का अगला क्योंचन नेशनल फिस्वार्मल डे 2021 कब मनाया गया है इसके ऑप्सेंस हैं 10 जुलाई 11 जुलाई 12 जुलाई 13 जुलाई इसका राइट आंसर है 10 जुलाई 10 जुलाई को नेश अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक सेयर कमेंट स्क्रेंड बैल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे आनिवारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रही है थेंक्यू झाल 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 झाल